मूवी के स्टार्ट में हम एक स्पेस शिप को देखते हैं, जो की तेजी से प्रिथवी की तरफ आ रहा था, और देखते ही देखते, वो प्रिथवी पर आकर एक नदी में क्रैश होता है। इस क्रैश में एक आदमी सही सलामत बच जाता है, जिसके बाद वो अपने साथी को लेकर पानी से बाहर आता है, और यहां पर हम देखते हैं कि उसके साथी की जान जा चुकी है, लेकिन उसके साथी की जान क्रैश की वजह से नहीं गई थी, क्योंकि उसके सूट पर बड़े बड़े पंजों के निशान थे, वहीं जो आदमी अभी जिन्दा था, उसका नाम कैनन होता है, उसे नदी में एक बोक्स तैरता हुआ दिखाई देता है, दरसल उसमें एक कम्प्यूटर होता है, और वो कोई नॉर्मल कम्प्यूटर नहीं होता, बलकि वो एक बे कैप कम्प् बलकि वो एलियन होता है जो किसी और ही प्लेनेट से प्रिथवी पर आकर क्रैश हो गया था, बहुत सारी इंफॉर्मेशन के साथ साथ वो कम्प्यूटर उसके दिमाग में यहां की लैंग्विज भी ट्रैंसफर कर देता है, खैर, अब इसके बाद वो अपना हथियार उठ जाता है, वो जंगल में जाने लगता है और वो चलते चलते एक गाव में पहुँच जाता है, इस गाव में सब कुछ तबाह हो रखा था, फिर उसकी नजर एक दीवार पर पढ़ती है, जिस पर कुछ पंजों के निशान थे और उस लकड़ी की दीवार पर बने पंजों के निशान को देखकर साफ हो जाता है, कि ये निशान प्रिथवी के किसी भी जानवर का नहीं हो सकता, क्योंकि कैनन ये देखकर समझ जाता है कि ऐसे जानवर उसकी दुनिया में होते हैं, फिर अचानक से कैनन पर कोई हमला करता है और उसकी गन नदी में गिर जाती है, और इ पाइरन एज में लोग गाव और कबीलों के रूप में रहा करते थे। वो लोग अक्सर एक दूसरे पर हमला किया करते थे, जो कि एक आम बात थी केनन को बांध कर अपने गाव में ले आता है। क्योंकि वो गाव के बरबाद होने का जिम्मेदार केनन को समझ रहा था। उसे लगता है कि शायद गाव की इतनी बुरी हालत इसी की वजह से हुई है। इस गाव का किंग, जिसका नाम रौतकर होता है, उसकी एक बेटी भी होती है, जिसका नाम फ्रेया होता है। और बुलफरिक उसी बादशाह का नेफ्यू, यानि भतीजा था, और क्योंकि अगला राजा बुलफरिक ही बनेगा। इसलिए राजा अपनी बेटी फैया की शादी उससे कराना चाहता था। लेकिन फ्रेया इसके लिए राजी नहीं होती, क्योंकि बुलफरिक के जो फादर थे, वो काफी बुरे और जगडालू किस्म के इनसान थे, और अपनी इनहीं बेवकूफियों की वजह से, उन्होंने एक जंग में अपनी जान गवा दी थी। इसलिए फ्रेया को लगता है कि जरूर बुलफरिक भी अपने फादर के ही जैसा होगा। इसके बाद हमें उस तबाह हुए गांव के सरदार को दिखाया जाता है, जिसका नाम गनर था। एक वक्त हुआ करता था जब ये दोनों कबीले एक साथ थे, लेकिन बुलफरिक के फादर की वजह से इन दोनों में जंग छिड़ गई, और इस जंग में बुलफरिक के फादर ने गनर से हेल्प मांगी थी, लेकिन गनर और उसकी मदद करने के लिए साफ इनकार कर देता ह और उसी जंग में बुलफरिक के फादर की जान चली जाती है। कि वो कहां से आया है लेकिन कैनन उन्हें ये नहीं बताता कि वो इस ग्रहका नहीं है बलकि उन्हें ये बताता है कि वो बहुत दूर से आया है और जब वो सफर कर रहा था तब एक बहुत ही बड़ा और खतरनाक किस्म का जानवर उसकी शिप पर में मार सकता है लेकिन जब वो ये बता रहा था तो कोई भी उसकी बातों पर यकीन नहीं कर रहा था तब ही अचानक से उनके गाव में किसी चीज का हमला होता है जो कि किसी और ने नहीं बलकि मोर्विन उसने गाव के बहुत सारे लोगों को मार दिया था मोर्विन का शिकार कर सके अब कुछ दूर आगे जाने पर उन्हें इतनी बड़ी गुफा दिखाई देती है वो उसके अंदर चले जाते हैं और जब भी ये लोग वहां खड़े होते हैं तब अचानक से कोई चीज बातशाह के उपर हमला करती है दरसल वो एक बहुत ही बड़ा भालू था जो कि राजा को मारने वाला होता है तब ही कैनन अपनी तलवार निकाल कर उसके पेट में घुसा कर उसे मार देता है जिससे वो फौरण मर जाता है ये देखकर कभी ले गए सभी लोग कैनन को बहुत पसंद करने लगते है उनकी नजर में कैनन की इज़त बढ़ जाती है अब भालू को मारने की खुशी में ये लोग सेलिबरेट करते है वो पार्टी करते हैं और काफी खुशिया मनाते है क्योंकि उन्हें लग रहा था जो कि उनके गाव के लोगों को मार रही थी लेकिन कैनन जानता था कि ये इन लोगों की गलत फहमी है क्योंकि मोलिन अभी भी जिन्दा है खैर अब अगली ही रात उनके गाव पर फिर से एक हमला होता है और ये हमला कैनन ने करवाया था ये दोनों कबीले आपस में बुरी तरह से लड़ते हैं और इस लड़ाई में दोनों कबीले के बहुत सारे लोगों की जाने चली जाती है गनर की टीम यहां पर हार जाती है और गानर और उसके बाकी के साथ ही इस जगह को छोड़ने का फैसला करते हैं और जंगल में चले जाते हैं लेकिन जब वो जंगल में होते हैं तब ही मोर्विन उन पर अटैक कर देता है और गानर के सिपाहियों की जान चली जाती है फिर मोर्लिन गानर पर हमला करता है और गानर भी उसे देख लेता है और वो फौरन ही बुल्फरिक के गांव की तरफ भागने लगता है और तब ही वो गांव के लोग भी मोर्विन को अपनी तरफ आते हुए देख लेते हैं और उन्हें यकीन हो जाता है कि ये कोई भालू नहीं है बल्कि उससे भी कोई भयानक चीज है ये देखकर बादशाह बहुत परिशान होता है वो कैनन से हेल्प मांगता है कि इसे कैसे रोका जाए जवाब देते हुए आइडिया देता है कि हम इसे पकड़ने के लिए एक बहुत बड़ा जाल बिचाएंगे और इसलिए वो लोग जंगल के बीच में एक बहुत ही बड़ा गड़ा खोदते हैं और उस गड़े को तेल से भरकर उसके उपर लकड़ियां और घास फूंस रखती जाती है और इस तरह से वो अपने भागने का पूरा इंतजाम कर लेते हैं जब मोरविन इन पर हमला करने के लिए आएगा तो वो इस गड़े में गिर जाएगा और ये लोग उसे यहां पर फंसा कर आसानी से अपनी जान बचा कर यहां से भाग सकेंगे खैर, अब इनका ये काम पूरा हो जाता है जिसके बाद केनन अपनी स्टोरी फ्रेया को बताता है वो उसे बताता है कि जिस प्लैनेट से मैं आया हूँ वहां पर काफी advanced technology का use किया जाता है और हम लोग काफी advanced थे हम काफी high technology के मालिक हैं बाकी के प्लैनेट पर भी अपनी ही तरह के लोगों की दुनिया आबाद करना चाहते थे फिर हमने बहुत सारे प्लैनेट्स की तलाश की और हमें एक प्लैनेट मिला लेकिन वो पूरा का पूरा प्लैनेट मौर्विन का था वहाँ पर सिर्फ मोर्विन का ही राज था मोर्विन साइज में काफी बड़े और खतरनाक जानवर होते हैं लेकिन वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते थे क्योंकि वो घास खाने वाले क्रियेचर थे हम उस प्लैनेट पर बस जाते हैं और अपनी जिन्दगी गुजारने लगते हैं हमें बाकी के भी प्लैनेट पर लोगों को बचाना था इसलिए हम मोर्विन को मारने का फैसला लेते हैं हम लोग मोर्विन को एक नॉर्मल सा जानवर समझते थे हमें उसके खतरे का कोई अंदाजा नहीं था इसके बाद हमारे लोग मोर्विन के प्लेनेट पर जाकर उन पर हमला कर देते हैं हमने उन पर न्यूकलियर हमले किये जिसमें सारे मोर्विन मारे गए वो प्लेनेट मोर्विन की आबादी से एकदम साफ हो चुका था और उसके बाद हम लोग अपने जैसे लोगों की दुनिया वहाँ पर आबाद कर देते हैं इस प्लेनेट पर कैनन की फैमली भी रहना शुरू हो जाती है लेकिन एक बार कैनन को अपने मिशन पर जाना था ये सभी लोग इस बात से अंजान थे कि अभी भी एक मोर्विन जिन्दा है अब जैसे ही कैनन और उसके साथियों के शिप इस प्लेनेट से अपने मिशन के लिए चले जाते हैं वो बचा हुआ एक मोर्विन हमारी कॉलोनीज पर हमला कर देता है क्योंकि उस मोर्विन को इस प्लैनेट और अपने साथियों को खूने का बहुत गुस्सा था वो अपना बदला लेना चाहता था वो यहाँ पर बसे सभी लोगों को मार देता है और हर एक चीज को तबाह कर देता है और इसमें केनन की फैमिली भी मारी जाती है जब केनन को इस बारे में पता लगता है तो उस प्लैनेट पर वापस आता है फिर वो यहाँ पर सभी लोगों की डेड बॉडीज को दफना देते हैं जिसके बाद वो अपने प्लैनेट पर वापस आ रहे थे लेकिन इससे पहले हम अपने प्लैनेट तक पहुँचते मोर्विन हमारे शिप पर पहले ही कबजा कर चुका था वह हमारे शिप को डिस्ट्रॉई कर देता है और हम यहाँ प्रिथवी पर आकर क्रैश हो जाते है अब इसके बाद मोर्विन फिर से कैनन से अपना बदला लेने के लिए आता है और अब कैनन को भी अपने परिवार का बदला लेना था लेकिन अब इस बार जैसे ही मोर्विन उन पर हमला करने के लिए आता है वो उनके इस ट्रैप में फंस जाता है जैसे ही वह उस तेल में आकर गिरता है गाम वाले तीरों से उस तेल में आग लगाना शुरू कर देते है जैसे यहाँ पर एक ब्लास्ट होता है और हर तरफ आग पहल जाती है जिससे इन सभी लोगों को लगता है कि मोर्विन मर चुका है लेकिन वह मरा नहीं था दरसल मोर्विन एक काफी चालाग क्रियेचर था जिसने बहुत सारे इनसानों को एक कैद खाने में कैद करके रखा था और वो खुद भी वहीं पर रहता था और वहाँ पर इनसानों को रखने का उसका मकसद यही था ताकि वो अपनी नसल बढ़ा सके और वो इसमें कामयाब भी होता है और वो एक मोर्विन पैदा कर लेता है और उस मोर्विन का बच्चा इन लोगों पर अटैक कर देता है साथ ही वो दूसरा मोर्विन भी आग से बाहर आ जाता है वो बाहर आते ही वो सारे लोगों पर अटैक कर देता है और कई सारे लोगों को मार देता है इसमें बादशाह की भी जान चली जाती है और पूरा गाव तबाह और बरबाद हो जाता है इसके बाद कैनन को भी ये समझा जाता है कि वो मोर्विन तक कैसे पहुंचेगा उसे एक कुएं का रास्ता मिल जाता है वो रास्ता सीधा मोर्विन की तरफ जाता था अब गांव को तबाह और बरबाद देखकर अगले दिन सभी गांव वाले वहां से चले जाते हैं लेकिन बुल्फरिक उसके सिपाही और कैनन उस मोर्विन को मारने का फैसला करते हैं कैनन इन सभी को बताता है कि मोर्विन एक काफी ताकतवर जानवर है उसके उपर ये आम तलवारें असर नहीं करती है जिसके बाद कैनन अपने शिप की तरफ जाता है और उसमें से बहुत सारा लोहा लेकर आता है क्योंकि वो उसी की दुनिया का लोहा था और वो उससे बहुत ही मजबूत हथियार बनाते है जिससे मोर्विन को मारा जा सकेगा इसके बाद ये लोग कुए में उतर जाते हैं और आगे जाकर ये देखते हैं कि मोर्विन ने अपनी उस जगहे पर बहुत सारे लोगों को इकठा करके रखा था और वो उनसे अपने जैसे बहुत सारे मोर्विन पैदा करवा रहा था। तब ही अचानक से नीचे से एक मोर्विन आता है और उन पर हमला कर देता है। प्लेने के लिए अर्थ पर उसे लेने के लिए आ रहे थे। लेकिन केनन को लगता है कि कहीं मोर्विन के प्लेनेट की तरह मेरे लोग इस प्लेनेट पर कबजा न कर लें। इसलिए वो एक पत्थर उठाता है और उस ट्रैकिंग डिवाइस को तोड़ देता है। जिससे उसके लोगों की स्पेस शिप वापस चली जाती है। और यहाँ पर मूवी का दी एंड हो जाता है। लोटूंगा ऐसी ही शांदार कहानी के साथ कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करे, सब्सक्राइब करे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।